किराना स्टो दुकांदार स्वामी से बीरी के मंदल के पैसे मांगने को लेकर दबंगों ने की मार पीच मुरादाबाद जनपद के मूनहपांडे थानाक शेत्र के बीरपूर बरियार उर्फ खरक गाउं में उस समय हड़कम्प मच गया था जब किराना स्टो दुकांदार स्वामी मोहम्मद अली ने बीरी के मंदल के पैसे मांगे तो दबंगों ने किराना स्टो दुकांदार स्वामी मोहम्मद अली के साथ मार पीच कर दुकान की दराज में रखी 27,000 रुपे की नदी चुरा कर कर परार हो गए और पीरित दुकांदार स्वामी को धमका कर जान से मारने की धमकी देते हुए वहां से घटना को अंजाम देकर रफुचकर हो गए जिसके चलते पीरित दुकांदार स्वामी मुहम्मद अली ने साथ में हुई पूरी वारदात की तहरीर पुलिस को देकर पुलिस से आरोपिय के खिलाफ कारवाई की मदद की गुहार लगाई लेकिन पुलिस ने भी दबंगों के खिलाफ कोई भी कार्यवाही नहीं की और वह दबंग अभी भी गाउं में दबंग गिरी दिखाते हुए गूम रहे हैं जिससे पीरित परिवार को अपनी जान और माल का डर बना हुआ कारवाई की फिर से मदद की गुहार लगाई है। पूरा मामला आपको बताते चलें मुनहपांडे थानाक्षित्र के बीरपूर बरियार और खरक गाउं के मोहम्मद अली की किराना स्टो की दुकान गाउं में ही है और फिफ्ट आप मार्च को रात्री के नाइन बजे तीन अभियुक्त बीरी का कमंदल लेने उसकी दुकान पर पहुँचे दुकानदार स्वामी मोहम्मद अली ने बीरी का कमंदल दिया और मंदल के पैसे मांगे तो दबंगों ने उसके साथ गाली गलोज करना शुरू कर दिया गाली गलोज का विरोध किया और पैसे मांगे तो दबंगों ने मुहम्मद अली दुकानदार स्वामी के साथ जमकर मारपीट की और उसकी दुकान की दराज में रखे 27,000 रुप्ये चुराकर तीनों दबंग अभियुक्त जान से मारने की धमकी देते हुए घटना को अंजाम देकर परार हो गए। दुकानदार स्वामी को अपनी जान और माल का खत्रा बना हुए पीरित दुकानदार स्वामी ने मीडिया से मुखातिब होते हुए दबंग अभियुक्तों के खिलाब फिर से कड़ी कारवाय की मदद की गुहार लगाई है। वही पीरित दुकानदार मोहम्मद अली के बुजुर्ग पिता मोहम्मद हनीथ ने जानकारी देते हुए बताया है कि जो पुलिस को तहलीर दी है उस पर दबंग अभियुक्त अभी फैसला ना होने को लेकर दबाव बना रहे हैं और रेप के जूटे मुकदमे में फंसाने की धमकी दे रहे हैं जिससे पीरित परिवार दबंगों के जूटे मुकदमे से और दबंग गिरी से दरा सहमा हुआ है जिसके चलते पीरित परिवार में दबंग अभियुक्तों के खिलाफ मुरादाबाद के वरिष्ट पुलिस अधीक्षक और थाना अध्यक्षकडी सब्सक्राइब की आरोपियों के खिलाफ मदद की गुहार है कि मेरा नाम हनीव है हनीव दिन हफ्ते का था राज के साले नों पोने दस का टैम ता तुकान बंध होने का टैम था जल्ला लड़का गिन्या था एक पीन आए और उन्हें मंदल मांगा दो बाहर रहे वो मंदल जेलकरा लड़के ने पैसे को कहा उन्हें ताना साही दिखाई दोनों ने आके मार्क वीट करी और पैसे लेकर और यहां से चले गए और अब हम ते यह कहते हैं अगर फैसला नहीं करोगे तो तुम्हें चैतर के सब्सक्राइब को पुलिस का यह कहना है तो मतलए के भूट हमें तो इस बचे का शचर बना हुआ है कि यह कह रहे हैं तो अपने बैच्चों सब्सक्राइब करें वह इसी किसम के आदमी है जाब गंदे इसाफ के देनियत के आदमी और इस देब देजित का कोई पता नहीं है एक का नाम बाप का नाम पत्रेश्वा दूला बड़े का नाम आशिभ है और छोटे अरिफ और छोटे का नाम आशिफ है दबंढ लो है इसके अरवाई होने चाहिए जाहिए जाए जाहिए जाएए कि फोटे खोटे वोटेशन दुखनदार बिजिस्मेन आदमी हम जगडा कप्चाते है इसके राम आपका? मुहमाद अली ताओन लीवासी ही है? ठरक अनके लिघृए मुणा क्या कटन अभी आपके लाव? मैं दोकान पर बठाथा उन्होंने मंदल आनके मांगा था मैंने पूरे पैसे गिनके रखित थे दोकान बंद कनने का डेम था यह आने गवाद में उठका मंडल देने के लिया गया उन्होंने ठेली उठाकर उनके लड़कों न मार पीड मेरे साथ करी उपसे लेकर भाज गए पैसे कि लगवाग सत्ताई सेर रुक थे समान और कुछ नहीं लिया था मंडल और पैसे लेगा भाग वह मारा था लग पुरानी कोई रंजिस नहीं है मंडल को पर उसने होने तो हमसे मंडली मांगा हमने तो मंडल दे दिया मंडल देने गए आसिफ आरिफ दूला करी थी तो इसमें क्या बश्विन दिया तो इस बार आई थी उसके बाद कुछ नहीं है दूबार अथाने नहीं है आए अश्याइब करी थी झाल झाल झाल